दोस्तों आज किस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप अपनी फेस्बुक की इस्टोरी में किसी लिंक को शेर करना चाते हैं तो किस तरह से कर सकते हैं क्योंकि आपको बता है कि normally हम अपनी इस्टोरी में फोटो शेर कर सकते हैं ये वीडियो शेर कर सकते हैं अगर किसी link को में शेर करना हो तो उसको किस तरह से करेंगे उसी का process आज किस वीडियो में आप लों को बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों वीडियो को start करते हैं तो यहाँ पर आपको उस link को paste करना जिसे कि आप अपनी इस्टोरी में शेर करना चाहते हैं चलि जैसे कि मैंने अपने YouTube चैनल की link को यहाँ पर paste कर दिया है और इसको paste करने के बाद आपको करना क्या होगा कि इसको आपको यहाँ से post कर देना है चलि मैं इसको यहाँ से post कर देत तो यहां पर आप देख सकते हैं कि sharing के आपको multiple option देखना को मिलते हैं जैसे कि यहाँ पर WhatsApp पर share कर सकते हैं, messenger पर share कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको सबसे first option आप देख सकते हैं, share to your history को option मिलता है, simply आपको इस पहें tape करना होगा, जैसे आप इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी story open हो चुकी है और यहाँ से अब आप इसको अगर adjust करना चाते हैं थोला उपर नीचे तो इसको आप यहाँ से adjust कर सकते हैं और इसके बाद आपको इसको यहाँ से simply जो नीचे की side आपको button ना जराता है share to story इसको टेप कर देना है जैसे आप इसको टेप करेंगे तो यहाँ पर उपर की side आप देख सकते हैं कि हमारी story में यह link यहाँ पर share हो चुकी है अगर कोई भी visitor यानि के मारा friend इसको आता हमारी story को open करता है तो उसको यह link यहाँ पर show होगी और अगर वो इसको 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 क्लिक करता है तो सीधा हमारी उसी link पर पहुँच जायागा जो हमने यहाँ से share किये जैसे कि मैंने अपने YouTube channel की link यहाँ पर share किये तो अगर कोई इस पर किलिक करेगा तो सीधा मेरे YouTube channel पर पहुँच जायागा तो ठीक इसी तरह से आप देखर किसी भी चीच की link यहाँ पर share करना चाते है तो इस trick से easily कर सकते है तो दोस्तों में पूरी में दिए कि आपको जनकरी जरूर पसंद आई होगी तो अगर आपको अचके वीडियो पसंद आया तो लाइक को share जरूर कीजेगा